Hello everyone, welcome to learn English with Hafsa YouTube channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं cohesion and cohesive devices के बारे में। आज के टॉपिक में हम डिस्कस करेंगे what is cohesion, examples of cohesion, types of cohesion, grammatical cohesion and lexical cohesion. तो चलें स्टार्ट करते हैं। Cohesion किसे कहते हैं? Cohesion cohesion का मतलब होता है टाइंग, दो चीज़ों को आपस में बांध देना, इत्तेहाद पैदा करना चीज़ों के दरमियान, हम आहंगी पैदा करना, इसे कहते हैं cohesion. टू स्टिक टाइटली मतलब दो चीज़ों को आपस में बांधने को cohesion कहते हैं। Cohesion concerns the flow of sentences and paragraphs from one to another. यहाँ पर है फ्लो ऑफ सेंटेंसेस। Cohesion किस चीज़ को देखती है कि सेंटेंसेस जो साइड बाय साइड चल रहे हैं वो फ्लो के साथ चल रहे हैं। ऐसा नहीं है कि एक सेंटेंस में कुछ इन्फॉर्मेशन दी जा रही है तो दूसरे सेंटेंस में इंफॉर्मेशन चेंज कर दी जाए, ऐसा नहीं है। सेंटेंसेस आपस में जुड़े होते हैं, उनके अंदर cohesion होती है। समझ आ रही है? पैराग्राफ्स आपस में जुड़े होते हैं, इंफॉर्मेशन सेम ही होती है उनके अंदर, डिफरेंट इंफॉर्मेशन नहीं दी जाती। It involves the tying together of old information and new. मतलब एक सेंटेंस में जो इंफॉर्मेशन दी जा रही है, सेकंड सेंटेंस उसी को कंटिन्यू करेगा, उसी के बारे में न्यू इंफॉर्मेशन देगा हमें। इसे कहते हैं cohesion. Cohesion refers to the way we use vocabulary and grammatical structures to make connection between the ideas within a text. मतलब एक टेक्स्ट के अंदर जो आइडियाज़ होते हैं उन्हें आपस में कनेक्ट करने को cohesion कहते हैं, आपस में जोड़ने को cohesion कहते हैं। समझ आ गई है? Cohesion की एग्जाम्पल्स देखते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल देखें, to reach the movie theatre you will need to turn right on the next intersection and then go straight for about five minutes. You will see it on your right hand side. अब ये पूरी इंफॉर्मेशन मूवी थिएटर के बारे में है। ऐसा नहीं है कि किसी सेंटेंस में हमने देखा कि इंफॉर्मेशन चेंज हो गई है, हम वहाँ रुक गए कि ये इंफॉर्मेशन तो अलग है, ये मूवी थिएटर के बारे में तो है ही नहीं, या इसका कोई कनेक्शन ही नहीं है बाकी इंफॉर्मेशंस के साथ। समझ आ रही है? तो ये cohesion है, सेंटेंसेस के दरमियान cohesion है, हम आहंगी है।
सेकंड एग्जांपल देखिए, a cat catches a mouse, the car broke down, I go swimming. अब यहाँ तीन अलग अलग सेंटेंसेस हैं, तीनों के दरमियान कोई cohesion नहीं है क्योंकि तीनों में अलग अलग इंफॉर्मेशन कन्वे की जा रही है। तीनों की इंफॉर्मेशन एक दूसरे से अलग है, फर्स्ट सेंटेंस की, सेकंड की और थर्ड की, इनके दरमियान cohesion नहीं है। समझ आ रही है कि cohesion जो इंफॉर्मेशन पहले सेंटेंस में है उसी को कंटिन्यू करना, उनके दरमियान फ्लो होना, समझ आ रही है, इसी को cohesion कहेंगे। यहाँ पर हमें एक और एग्जांपल नज़र आ रही है, James like yellow apples, he eats them every day. अब यहाँ पर जो फर्स्ट सेंटेंस के अंदर इंफॉर्मेशन है उसी को कंटिन्यू किया है, he eats them every day, मतलब एप्पल्स के बारे में बात हो रही है तो फर्स्ट सेंटेंस की जो इन्फॉर्मेशन है उसी के बारे में सेकंड सेंटेंस है। ऐसा नहीं है कि दोनों में अलग अलग इंफॉर्मेशन दी जाए। ये है cohesion कि दोनों सेंटेंसेस के अंदर यूनिटी है, दोनों सेंटेंस एक दूसरे के साथ कनेक्ट हैं, इनके अंदर एक कनेक्शन है, इसको हम कहेंगे cohesion. समझ आ रही है? माइकल हैलिडे और रुकैया हसन, ये दोनों, इन दोनों ने एक बुक लिखी cohesion in English, ये बुक लिखी इन्होंने। इस बुक के अंदर इन्होंने आइडेंटिफाई किया cohesive devices को। किस चीज़ को आइडेंटिफाई किया? Cohesive devices को, कि किस तरह से जुमले या पैराग्राफ आपस में कनेक्ट होते हैं, उन आपस में जुड़े होते हैं। इन दोनों ने उन चीज़ों को हमारे सामने आइडेंटिफाई किया, Michael Halliday and his wife Ruqaiya Hasan. तो आज हम इन cohesive devices को ही डिटेल में पढ़ेंगे। समझ आ रही है? Cohesion को हम दो कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं, दो टाइप्स हैं इसकी। कौन कौन सी? Grammatical cohesion and lexical cohesion. इन दो कैटेगरीज में हम cohesion को डिवाइड कर देते हैं। ये कैटेगरीज इनको हम डिटेल में पढ़ते हैं कि ये क्या हैं, grammatical cohesion and lexical cohesion क्या है, इनको आज हम डिटेल में पढ़ते हैं। Grammatical cohesion, grammatical cohesion में हम स्ट्रक्चरल कंटेंट देखते हैं कि किस तरह से सेंटेंसेस को या पैराग्राफ्स को आपस में जोड़कर एक स्ट्रक्चर बनाई जाती है। समझ आ रही है? एक स्ट्रक्चर कंस्ट्रक्ट की जाती है, उसको देखते हैं हम grammatical cohesion में। Grammatical cohesion is established with the use of grammatical elements of the text expressing the semantic relation within and between the sentences. यानी सेंटेंसेस के दरमियान जो मीनिंग कन्वे किया जाता है ग्रामेटिकली, समझ आ रही है कि किस तरह से हमने वर्ड्स को आपस में ग्रामेटिकली जोड़ना है। ग्रामर को यूज़ करते हुए हमने या ग्रामेटिकल एलिमेंट्स को यूज़ करते हुए किस तरह से सेंटेंसेस बनाने हैं, कैसे उनकी स्ट्रक्चर बनानी है, ये चीज़ हम देखते हैं grammatical cohesion में। समझ आ रही है कि स्ट्रक्चर कैसे कंस्ट्रक्ट करनी है। कंस्ट्रक्शन देखते हैं हम सेंटेंसेस की, पैराग्राफ्स की या टेक्स्ट की grammatical cohesion के अंदर। grammatical cohesion को हम फोर कैटेगरीज में डिवाइड कर देते हैं, या फिर हम कह सकते हैं फोर cohesive devices, जिनमें हम इन्हें डिवाइड कर देते हैं। First one is references, second one substitution, ellipsis and conjunction. ये फोर कैटेगरीज हैं जिसमें हम grammatical cohesion को रख देते हैं। grammatical cohesion की फर्स्ट कैटेगरी है reference. reference किसे कहते हैं? reference का मतलब होता है किसी चीज़ का हवाला देना। समझ आ रही है? फॉर एग्जाम्पल आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, there was an old woman who lived in a shoe, she had so many children, she didn't know what to do. अब यहाँ पर शी एक प्रोनाउन यूज हुआ है जो ओल्ड वुमेन का की तरफ इशारा कर रहा है। समझ आ रही है? इसे कहते हैं हम reference. reference की फर्दर कैटेगरीज हैं जिसमें है exophoric reference, endophoric reference and then endophoric reference is further divided into anaphoric references and cataphoric references. Exophoric reference का मतलब क्या है? ये है सिचुएशनल रेफरेंसेस, मतलब किसी सिचुएशन के अकॉर्डिंगली ऐसी चीज़ का reference देना जो टेक्स्ट के अंदर मौजूद नहीं है, उसे कहते हैं हम exophoric reference. Endophoric रेफरेंसेस ऐसे रेफरेंसेस होते हैं जो टेक्सचुअल होते हैं, जो टेक्स्ट के अंदर मौजूद होते हैं। For example, I saw Sally yesterday, she was lying on the beach. अब she pronoun use हुआ है सैली के लिए जो टेक्स्ट के अंदर ऑलरेडी मौजूद है। समझ आ रही है? endophoric रेफरेंसेस को हम फर्दर डिवाइड करते हैं anaphoric references and cataphoric references. Anaphoric references का मतलब है ऐसी चीज़ का reference देना जो टेक्स्ट में पहले मौजूद है, मतलब जिसके बारे में टेक्स्ट में पहले बात हो चुकी है। For example, Michael went to the bank, he was annoyed because it was closed. अब ही माइकल के यूज लिए यूज हुआ है जो टेक्स्ट में ऑलरेडी मौजूद है। समझ आ रही है? जबकि cataphoric रेफरेंसेस वो रेफरेंसेस होते हैं जो टेक्स्ट के अंदर ऐसी चीज़ का reference देना जो टेक्स्ट में बाद में आएगी, मतलब बाद में आने वाली चीज़ के बारे में बात करना। For example, when he arrived home, John went to sleep. अब ही प्रोनाउन यूज हुआ है जॉन के लिए जो कि टेक्स्ट के अंदर बाद में आ रहा है, इसे हम कहेंगे cataphoric रेफरेंसेस।
reference के बाद है substitution, यानी मुतबादल यूज़ करना, टेक्स्ट के अंदर किसी वर्ड का मुतबादल यूज़ करना, रिप्लेसमेंट यूज़ करना। For example, my husband wants to go to Spain but I don't like it there. अब there word use हुआ है स्पेन के लिए सब्सटीट्यूट के तौर पर। Then है ellipsis, यानी ओमिशन, किसी इंफॉर्मेशन को ओमिट कर देना, खारिज कर देना। For example, who was playing the piano? John was. अब John was playing the piano नहीं कहा हमने, बाकी इंफॉर्मेशन को हमने ओमिट कर दिया। और लास्ट में है conjunction. कंजंक्शंस हम टेक्स्ट के अंदर यूज़ करते हैं वर्ड्स को, क्लॉजेस को या सेंटेंसेस को आपस में जोड़ने के लिए। For example, I think I never met him before, so I didn't reply for his call. तो हमने यहाँ पर conjunction यूज़ की सो, दो सेंटेंसेस को या वर्ड्स को, क्लॉजेस को आपस में जोड़ने के लिए। तो ये हैं grammatical cohesion की फोर कैटेगरीज जिसमें हम उन्हें डिवाइड करते हैं। समझ आ गई है? grammatical cohesion के बाद है lexical cohesion. Lexical cohesion का क्या मतलब है? इसके अंदर हम देखते हैं टेक्स्ट यूनिटी। क्या मतलब? टेक्स्ट के अंदर हम जो वर्ड्स यूज़ करते हैं, जो फ्रेजेस यूज़ करते हैं, उनके पीछे का मीनिंग क्या है? समझ आ रही है? हम सेंटेंसेस के अंदर या पैराग्राफ्स के अंदर वर्ड्स यूज़ कर रहे हैं, फ्रेजेस यूज़ कर रहे हैं, तो हम वही पर्टिकुलर वर्ड्स क्यों चूज़ कर रहे हैं? For example, he is a good boy. तो मैंने यहाँ पर ये वर्ड यूज़ किया बॉय, इसकी जगह मैं मेल भी यूज़ कर सकती थी या कोई भी और वर्ड। मैंने यहाँ पर यही वर्ड क्यों चूज़ किया? समझ आ रही है? यही चीज़ कि वर्ड्स का जो मीनिंग कन्वे कर रहे हैं उनको टेक्स्ट के अंदर ही, सेंटेंसेस के अंदर या पैराग्राफ्स के अंदर यूज़ करना, यही देखता है lexical cohesion. Lexical cohesion refers to the relations created between lexical items, कि वर्ड्स के दरमियान जो रिलेशन क्रिएट किया जाता है, समझ आ रही है, उसी को देखता है lexical cohesion. Therefore, when talking about lexical cohesion, it is about ties between words or phrases. यहाँ पर मैंने गुड बॉय यूज़ किया, गुड मेल भी तो कर सकती थी, लेकिन मैंने गुड बॉय यूज़ किया। यही है कि मैं पर्टिकुलर वर्ड्स चूज़ कर रही हूँ according to the sentence, according to the paragraph, according to the text. यही देखता है lexical cohesion, meaning behind the words, behind the phrases. समझ आ रही है? grammatical cohesion और lexical cohesion में यही डिफरेंस है। grammatical cohesion में हम स्ट्रक्चर देखते हैं, जबकि lexical cohesion में हम meaning behind the words, behind the phrases देखते हैं। समझ आ रही है?
Lexical cohesion को हम दो कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं, reiteration एंड collocation. Reiteration, इसके अंदर हम देखते हैं repetition of our lexical item, कि एक वर्ड है उसको बार बार दोहराया जाना। टेक्स्ट के अंदर जब वर्ड्स रिपीट किए जाते हैं उन्हें कहते हैं reiteration. For example, the children played with their neighbour's dog, the dog was excited. अब यहाँ पर डॉग का वर्ड दोबारा से रिपीट किया गया है, समझ आ रही है, यहाँ पर वर्ड की रिपीटिशन हुई है, इसे कहेंगे reiteration. Second one, collocation, arranging together, मतलब चीज़ों को, वर्ड्स को साइड बाय साइड रखना, इसे हम कहते हैं collocation. For example, fast food, pay attention, make an effort, ये है वर्ड्स को साइड बाय साइड रखना। तो lexical cohesion में मेनली हम ये दो चीज़ें देखते हैं, reiteration मतलब रिपीटेशन एंड collocation मतलब अरेंजिंग टुगेदर और वर्ड्स को साइड बाय साइड रखना, एक दूसरे के पहलू में रखना, उनको अरेंज करना, इसे हम कहेंगे collocation. समझ आ गई है? तो ये है डिफरेंस grammatical cohesion में और lexical cohesion में। एक में हम स्ट्रक्चर देखते हैं और दूसरे में मीनिंग बिहाइंड द वर्ड्स। समझ आ गई है? उम्मीद है आपको समझ आई होगी। आज के लिए इतना ही। मैं मिलूंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।